बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel AALA KITCHEN। आज हम AALA KITCHEN में मज़ेदार सी chocolate biscuit cake की रेसिपी करेंगे, जिसे बनाना नहायत ही आसान है, खाने में बहुत मज़ेदार। यहाँ पे हमने बिस्किट लिए हैं, एक पूरा पैकेट लिया है, आपको जो मिल जाए ले लेना। मैंने डाइजेस्टिव लिए थे, ठीक है। इसे एक साइड पर रखेंगे। यहाँ पे हम इसकी एक सॉस तैयार करेंगे। पौना कप हमने लिया है cocoa powder, एक कप चीनी, हाफ कप पानी। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जब अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा उसके बाद हम फ्लेम ऑन करेंगे। बिल्कुल स्मूथ सा इसको हम तैयार करेंगे। देखें यहाँ पे अब हम यहाँ पे मक्खन ऐड करेंगे। सौ ग्राम के करीब मैंने मक्खन लिया था, अनसॉल्टेड। अगर सॉल्टेड है तो फिर आप इसमें नमक मत डालिएगा, वैसे अनसॉल्टेड सही रहता है, उसमें आपका टेस्ट अच्छा आएगा। यहाँ पे हम नमक डालेंगे और vanilla essence हाफ टी स्पून। अच्छी तरह से मिक्स करते जाएं, मक्खन मेल्ट होता जाएगा और वो चीनी भी हमारी मेल्ट हो जाएगी जो हमने इसमें ऐड की है, और ये अच्छी सी मज़ेदार सी सॉस तैयार हो जाएगी। यहाँ पे देखिए मैंने नमक ऐड कर दिया और बहुत मज़ेदार सा ये यम्मी यम्मी सा केक तैयार होगा इंशाअल्लाह ताला। अगर आपको भी ये रेसिपी पसंद आएगी और रेसिपी ट्राई ज़रूर किया करें। जो भी कोई नई रेसिपी है, नहीं लाजमी नहीं कि मेरी ही हो, किसी का भी आप चैनल देखते हैं वहाँ पे रेसिपीज़ आपको मिलती हैं, तो आप ज़रूर ट्राई किया करें ताकि आपको आइडिया हो कि चीज़ कैसी बनी है। बच्चे भी खुश होते हैं, नई नई चीज़ें खाने को मिलती हैं बच्चों को भी, और अच्छा लगता है अगर हम अपने दस्तरखान पे नई नई चीज़ें बना के तैयार करके बच्चों को खिलाएं। यहाँ पे एक पैन के अंदर हम इसे ऐड करेंगे। अच्छा, इसको बिस्किट को अच्छी तरह से दबा के सेट कर लेना, वो वीडियो मुझसे स्किप हो गई। डार्क dark chocolate लिए मैंने यहाँ पे 200 ग्राम, और एक पैकेट जो क्रीम का आता है ना उसमें से एक, एक टी स्पून ही तकरीबन बचा था मेरे पास, पूरा मैंने ऐड कर दिया था। और डबल बॉयलर पे करेंगे हम इसे। माइक्रोवेव भी कर सकते हैं, माइक्रोवेव उस टाइम मेरा चल नहीं रहा था, लाइट गई हुई थी। देखिए हम बिस्किट के अंदर जो हमने आमेज़ा तैयार किया था, अब उसके ऊपर हम इसे गरम गरम, अच्छा वो जो आमेज़ा हमने डाला था शुरू में चॉकलेट सॉस जो डाली थी उसको हम ठंडा करके डालेंगे, कभी भी गर्म मत डाल दीजिएगा। और इसे हम गरम गरम डालेंगे फ़ौरन, क्योंकि ये सेट हो जाता है। यहाँ पे मैंने क्लीन शीट से इसको रैप करके रख दिया था। थोड़ा सा मेरा ये ऊपर से ख़राब इसलिए हुआ कि वो थोड़ा शीट दब गई थी। बहरहाल बना बहुत मज़े का था और बहुत ही मज़ेदार सा ये केक तैयार हो जाता है। यहाँ पे आप बिस्किट का चूरा भी डाल सकते हैं। बिस्किट का चूरा मैं बचाना भूल गई, पूरे बिस्किट मैंने ऐड कर दिया, तो मैंने बादाम कट करके डाल दिए। अगर आप बिस्किट का चूरा डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा लुक आएगा इसका, क्योंकि लगेगा ना हाँ बिस्किट केक है। ठीक है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मुझे दुआओं में याद रखिएगा, मैं भी आपको दुआओं में याद रखूँगी। जज़ाकल्लाह खैर। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।